15 अगस्या सुतंतरता दिवस के सेलिब्रेशन को लेकर बच्चों में खासा उत्सा दिखाई देता है जंडा फैराने से लेकर संस्कृतिक कारेकरम तक बच्चे इन सभी क्रियाओं में शामिल होने के लिए उत्सुक नजर आते हैं मार्च पास से लेकर खाने का कूपन मिलने तक बच्चों के मन में खुशी डबल हो जाती है हाला कि करोना संकरमन को रोकने के चलते जारी लॉकडाउन में इस बार ये सब संभव नहीं हो पाएगा स्कूल और शिक्षन संस्थान बंध होने के कारण बच्चे इस बार खुल कर स्वतंतरता दिवस के जश्न में शामिल नहीं हो पाएगे वैसे कई सोसाइटीज में सोशल डिस्टेंसिंग को फॉलो करते हुए आजादी का जश्न मनाया जाने वाला है ये जश्न भले ही बहुत ही साधारन होगा लेकिन शायद कुछ पलो के लिए बच्चों को खुशी दे सके वैसे कुछ स्कूल और शिक्षन संस्थान ऑनलाइन ही आजादी का जश्न मनाने की कोशिश में जुटे हैं ऐसे में बच्चों को ऑनलाइन अपना हुनर दिखाने का मौका मिलेगा कई स्कूलों में स्वतंत्ता दिवस के मौके पर बच्चों के लिए कई तरह की ऑनलाइन प्रत्योगिताय आयोजित किये गई हैं ऐसे में बच्चों को उनके लिए पहले से तयार होने की जरूरत है और पेरेंट्स इसमें सबसे एहम रोल निभाने वाले हैं दरसल बच्चों को इस जश्न की तयारी करने में पेरेंट्स अपना यूगदान देंगी आपको बता दे चात्रों को वाट्सैप पर फ्लैग की वीडियो साजह कर दी जाएगी राजेंदर नगर में स्थित मानव स्थलिय स्कूल में ओनलाइन स्वतंतता दिवस मनाने का प्लैन है विद्याले की प्रधाना चार्य ने बताया कि स्कूल में पहली बार संस्कृतिक कारेकरम वे प्रभात फेरी जैसे आयोजन नहीं आयोजित किये गए है स्कूल की दरफ से ओनलाइन स्वतंतता दिवस का कारेकरम आयोजित किया गया है इसके बत्रे जिसमें छात्रों को संगीत नित्य कारेकरम में भाग लेने का मौका दिया गया है आपको बता दे करोना संकरमन के बीश शनिवार को राश्चे पर स्वतंतता दिवस धून धाम से मनाये जाने वाला है इसके लिए राजधानी दिल्ली में शारिडिक दूरी के साथ स्वतंतता दिवस मनाने की पूरी तैयारियां कर ली जा चुकी है शेहर के बाजार और कलूनिया देश भक्ती के रंग में डूट चुके हैं नई दिल्ली और पुरानी दिल्ली की कलूनियों में स्थानी आर डवलुई की तरफ से अलग अलग जगाओं पे छंडा फेराया जाएगा ऐसे ही देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए पंजाब केसरी झाल झाल